गुड मूनिंग स्टुडेंट चलिए सुरू करते हमारा पार्ट सेकंड जो हमारा चैप्टर हम लोग कवर कर रहे थे रिवलूशनरी वूमेट इन इंडिया लेसन 18 उसका ये पार्ट सेकंड है हम लोग अभी तक बात कर चुके हैं पंजाब महराष्ट और बंगाल की क्या र आता इंडियों रिटेव टेव अधर पार्ट अथा रश्वानी पार्ट ऑपट स्वामी श्याम जी बरमा श्याम जी बरमा थे जो इस्टेभलाइज इंडिया इंडिया आउस इं लंदन 1905 इस रोसेंटर प्रीलूसनरी है श्याम जी ऑलसो स्थ शोचलिस्श्या तब्स्ट बिनाइक दामोदर्द सावरकव, बिरेंदर नाथ, चटोपाध्याय, तुरूमल आचार, भीकाजी कामा, भाई प्रेम परमानंद, मदनलाल धिंगरा, लाला हरदयाल वर एक्टेब मेंबर ओप दिस सोसाइटी, तो ये जो सोसाइटी उन्होंने बनाई थी, उसके ये सारे ए मेंदनलाल धिंगराने और बिनाइक दामोदर्दास को जेल भेज दिया गया, ठीक है, इन 1913 गदर पार्टी वर फॉर्म इन युनाइटेड इस्टेड ऑप अमेरिका, लाला हरदयाल वो अरेस्टेड की, लाला हरदयाल थे वो की, एक्टिविस्ट थे, इस पार्टी के किस थरीके से वो सोसन कर रहे है, उब्जेक्ट ऑगदर पार्टी वोस हेल्प टू लोकल रिवलूशनरी, उनका ओग्जेक्ट क्या था, जो लोकल करांतिकारी है, उनकी मदद करना, ठीक है न, इसमें क्या था, आप राजब्यारी वोस, विश्नु गनेस पिंगले, मेड प्लान और रिवलूट रिवलूट इन इंडिया, 21st फरवरी, 1915, बट इसकी प्लिस को सूच ना मिल गई, और यह फैल हो गया, ठीक है, अब इसमें आता है, तब फर्स्ट बल्ड वोर बिगन, लाला हर्दयाल, इस कॉम्रेट वेंट टू जर्मनी, उनके बाद जर्मन जी कामा के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ते हैं, उन्होंने क्या क्या खाता, तो उन्होंने बोला था, यह हमारे इंडिपेंडेंट सुतंतर भारत का फ्लेग है, नाओ लुक एट इट, इट हैस बीन बोन, यह पैदा हो चुका है, इट हैस बीन प्योर्टी ओपाइद बल इंडियन इंडिपेंडेंडेंस इन नेम आफ इस ब्लेग, आई ल्सोत फील, तो ओल डावर ओफिपेंडेंस ब्ल्डवाइड, देडे गेरकोपरे सुने। वे टो फ्रीडम टाइटेंट सुटल हीमेंटी जो फल प्त पार्ट है, टोटल हुमेंटी का, उसकी अरदत अनला हरदयाल फांड इंडिपेंदेंडेंस कमीटी विचे नौन इस जर्मन स्कीम इन 1915 तो ब्रेवरी और पेट्रोटिक फिलिंग रोस्ट बाइ रिवुलुशनरी इंस्पाइड था यूथ्डू एंबेजन दैस्ट्रगल फोर्स वराज अब इसमें देखना हैं इसमें आप देखेंगे बट देर पेटरोज्म एंड सेल्फ सेस्क्राइज बिकम दा सॉर्स ओप इंस्पिरेशन ओप मैसेज मतलब जो उनका से सेक्रिपिकेशन था देश के लिए उनकी जो देश भक्ती थी वो लोगों के लिए मैसेज बनी रही अब हम देखेंगे सेकेंड प्रफिश के रिवुलुशनी मुवमेंट तो रिवुलुशनी एक्टिविटीज कम तो इस्टेंड इस्टेल फॉर देखने को मिलेगा एंटार कंट्री एंड रिवुलुशनी वर बेटिंग फोर रिवेंज मतलब जो जलिया वाला बाग केस हुआ उसका बेट कर रही पू में लोग नॉर्मली आम सभा कर रहे थे वहां पर लोगों को लोगों को बहर हमी से मार दिया गया था बहुत लोगों को ठीक है तो उसका एक अलग ही जखम था देश के अंदर तो यह सेकंड फेस का हमारा रिवुलुशनरी मूवमेंट चाल होगा आप यहां पर प्रोमिने अब यहां पर यूथ समभा इन्होंने फॉर्म की अदर रिवुलुशनरी ओर्गनाजेशन लाइक हिंदुस्तान डेमोक्रेटिक रिपॉब्लिक हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपॉब्लिक असेशन कम अब दूरिंग दिस पीरिड इन 1928 चंदर सेकर आजाद सचंदर सन्या इन राम परसाद बिसमिल टूगेधर चेंद नेम ओफ हिंदुस्तान डिपॉब्लिक असेशन Дए वह उन्हें इसका नाम चैंजी ओंधुस्तान सूसलिस्ट रिपॉब्लिक असोचियसन की किया था आपके आजाद जीने संयाल जीने और बिसमिल जी ने ठिक। है थ मैं और अब रूट दा इंपायर लोब जो बिटिस का जो इंपायर है उसको हटा देना ठीक है प्रोग्राम ओप रिवलुशनरी मुमेंट्स ठीक है तो इसमें प्रोग्राम क्या थे पिटा तुसेज देट अब देखो प्रोग्राम चेंज होंगे अब यह मोडरेटर टाइप की सोच अब आजादी के लिए लड़ाई लड़ने के लिए पैसे चाहिए गौली बारूच चाहिए तो नों ने फिर क्याकाना चालू किया बैंक्स बगेरा से और जो गवर्नेटरी ती उसको लूटना चालू किया किसके लिए जिस्ते आजादी आ जाये रिवुलुशनरी यह फेख वर मर्सी और बार इस्टिल लास्ट बर्डिक्ट बर्डिक्ट इस सउसेड़ूए अधिया यह हमारी लड़ाई आखरी तक है और आखरी यह तो सकसेट हो यह उनका स्लोगन हो चुकाता अभी तक आते हैं अब प्रोमिनेंट रिवलूशनरी एंड अधर एक्टिविटीज देखते हैं लोग ठीक है इसमें आपको देखने को मिलेगा काकोरी कांट जो हमने ऊपर बात की कि लोगों ने टेरिजरी और रोब करना चालू कर दिया तब हैं को है त थैंक यू आपको इतना समझ में आयोगा थैंक यू